हेलो दोस्तों, बात करने वाले हैं इस वीडियो में एसएससी के न्यू वेबसाइट पर ओटीआर को लेके। जो भी कैंडिडेट्स परेशान है कि वो लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं, उनका Invalid बता रहा है, एरर बता रहा है, या सर्वर से जुड़ी जो भी समस्या आ रही है उनको, जिसकी वजह से वो ओटीआर नहीं कर पा रहे हैं, चाहे एसएससी की जो भी वैकेंसी आई है, SSC CPO, SSC phase 12, उसके लिए वो आवेदन नहीं कर पा रहे हैं। तो ऐसा क्यों हो रहा है, ये कब तक ठीक हो सकता है, या इसका कोई सॉल्यूशन कि इसका समाधान जिससे कि उनकी समस्या समाप्त हो जाए और वो जो है अपना OTR one time registration कर पाएँ, साथ ही साथ एसएससी की जो भर्ती आई हुई है उसके लिए वो आवेदन कर पाएँ। तो सबसे पहले बात करते हैं कि ये सब कैंडिडेट के साथ हो रहा है या कुछ कैंडिडेट के साथ हो रहा है। तो मैं आपको बता दूँ कि लगभग कैंडिडेट के साथ ऐसा हो रहा है, प्रॉब्लम हो रहा है, समस्या आ रही है, लेकिन सभी कैंडिडेट्स के साथ ऐसा नहीं हो रहा है, क्योंकि मैंने खुद भी ओटीआर किया, वन टाइम रजिस्ट्रेशन किया एसएससी की इस वेबसाइट पे, और अभी नहीं, जब शुरू में ही मैंने किया था तो उस, उस समय भी हो गया था। उसके बाद मैंने अभी से मतलब पाँच से छः दिन पहले भी किया, उस समय भी हुआ, और मैंने कल भी एक कैंडिडेट का ओटीआर किया, उनका भी स्मूथली अच्छे से हो गया। साथ ही साथ मैंने एक से दो कैंडिडेट का एसएससी की जो फेज ट्वेल्व की वैकेंसी आई है उसके लिए मैंने आवेदन भी किया, तो ईज़िली हो गया, कोई समस्या मुझे नहीं आई। और मैंने जब भी ट्राई किया, रात में ट्राई किया ऑनलाइन आवेदन के लिए, और ओटीआर तो मैंने कल दिन में भी किया था, जिसका वीडियो मेरे चैनल पे भी है, मैंने कैसे किया आप लोग जाके देख सकते हैं। और कोई भी समस्या मुझे नहीं आई, मैंने एकदम अच्छे से किया और सर्वर बिल्कुल ठीक एकदम स्मूथ वर्क कर रहा था। लेकिन सर्वर में समस्या है, ऐसा नहीं कि मेरा अगर हो गया सही से तो समस्या किसी को नहीं आ रही है। बहुत ज़्यादा ग्लिच है सर्वर में, और ये एसएससी भी मान रही है, क्योंकि एसएससी के हेल्पलाइन नंबर पे मैंने जब कांटेक्ट किया तो उन्होंने बताया, और एक मेल भी उन्होंने किया था जिसमें कि उन्होंने बताया टेक्निकल ग्लिच की वजह से समस्या ये आ रही है कि अपना डाटा जो भी आप अपडेट कर रहे हैं वो एसएससी के साइट पे अपडेट हो ही नहीं पा रहा है, अपलोड हो ही नहीं पा रहा है सर्वर टेक्निकल ग्लिच की वजह से। पोर्टल भी नया है, हम लोग काम कर रहे हैं, इसको जल्द से जल्द ठीक करेंगे। उसके बाद जो है आप लोग आसानी से अपना रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे और फॉर्म भर पाएंगे, आवेदन कर पाएंगे। अभी समस्या है, आप लोग थोड़ा वेट कीजिए, हम लोग इस पर काम कर रहे हैं। लेकिन कब तक वेट करें, क्योंकि डेट भी तो निकला जा रहा है। एसएससी फेज ट्वेल्व की वैकेंसी का लास्ट डेट जो है वही सोलह या अठारह मार्च तक है, उसके मतलब उस डेट तक जो है आप आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद जो है अंतिम तिथि समाप्त हो जाएगी। तो कैंडिडेट परेशान हो रहे हैं कि वो अगर ऐसा ही चलता रहा तो आवेदन ही नहीं कर पा रहे हैं। उनका कहना सही है, लेकिन एसएससी का यही मानना है कि टेक्निकल ग्लिच की वजह से आपका डाटा अपडेट नहीं हो पा रहा है, इसलिए आप जब लॉगिन कर पा रहे हो तो लॉगिन नहीं हो रहा है डाटा डालने के बाद भी, क्योंकि आपने जो भी डाटा सबमिट किया वो अपडेट ही नहीं हुआ एसएससी की इस न्यू वेबसाइट पे S S C dot G O V dot in पे। तो आप लोग जो है री इंटर फिर से डाटा इंटर कीजिए, फिर से अपलोड कीजिए, और जब वो कंडक्ट करना चाह रहे हैं तो उनका Invalid बता रहा है, या फिर आधार कार्ड ऑलरेडी एग्जिट बता रहा है कि उनका जो है उन्होंने आधार कार्ड डाल दिया है पहले तो उनका नहीं हो सकता, दोबारा रजिस्ट्रेशन वो चौदह दिन के बाद कर सकते हैं। अगर आपके साथ भी ये समस्या है तो मैं आपको ये सलाह दूंगा कि आप जो है एसएससी को मेल कीजिए। मेल कैसे करना है मैंने बताया है कि आपको कैसे करना है, मेरे चैनल पर वीडियो आप लोग जाके देख सकते हैं। एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। यहाँ देखिए अबाउट अस का जो ऑप्शन है, यहाँ पे अबाउट अस के बाद यहाँ पे देखिए आपका रीजनल नेटवर्क है। रीजनल नेटवर्क में जैसे क्लिक कीजिएगा तो आपका अलग अलग रीजन, आप जिस भी रीजन से आते हैं, देखिए northern, central region, eastern region, western region, southern region, मतलब जिस भी रीजन से आते हैं यहाँ आपको कॉन्टैक्ट नंबर जो है अलग अलग रीजन्स का मिल जाएगा और आप जो है एसएससी को मेल कर पाएंगे। कॉन्टैक्ट नंबर भी यहाँ अवेलेबल है, कॉन्टैक्ट नंबर से भी कॉन्टैक्ट कीजिए, अपनी समस्या के बारे में बताइए, आपकी समस्या का समाधान वो कर सकते हैं, क्यों क्योंकि उन्होंने बहुत सारे जो कैंडिडेट को रिप्लाई भी दिया, बताया कि आपका जो भी डाटा है मैं इरेज कर देता हूँ, आपका जो है डीएक्टिवेट कर देता हूँ, रजिस्ट्रेशन नंबर जो भी लॉगिन नहीं हो पा रहा है आपका, उसके बाद जो है आप नया रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा और फिर फॉर्म के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। तो आप भी अगर आपकी भी ऐसी कोई भी समस्या है तो मैं कहूँगा कि आप लोग ज़रूर कॉन्टैक्ट कीजिए। बाकी आपका प्रॉब्लम ऐसे भी सॉल्व हो जाएगा अगर आप लोग नहीं भी कॉन्टैक्ट करते हो एसएससी से, तो ऐसा नहीं कि आपका प्रॉब्लम फिक्स नहीं होगा। बहुत कैंडिडेट के साथ ऐसा हो रहा है, एसएससी इस पर काम कर रही है और समझ रही है। हो सकता है फेज ट्वेल्व की मतलब आवेदन के लिए डेट को जो है एक्सटेंड भी किया जाए, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट जो है नहीं भर पा रहे फॉर्म, तो समस्या आ रही है। और आप लोग जो है ओटीआर करने में कुछ गलतियां करते हैं जो कि आपको नहीं करनी है। कौन सी गलतियां आप करते हैं, मैंने वीडियो बनाया है, आप लोग मेरे चैनल पे एक बार जाके देखिए, समझिए कि कैसे आपको करना है, किस प्रकार से करना है। क्योंकि मैंने जितने भी ओटीआर किए, वन टाइम रजिस्ट्रेशन किए इस न्यू वेबसाइट पर, सही तरीके से हो गया, बिल्कुल भी कोई भी समस्या नहीं आई, एक भी प्रॉब्लम नहीं आई। लेकिन कुछ कैंडिडेट्स ने अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड दिया, उनका मैं लॉगिन कर रहा तो समस्या आ रही थी। मतलब ऐसा बहुत सारे कैंडिडेट के साथ हो रहा है। आप लोग जब भी इस वेबसाइट पे कुछ भी कीजिए तो मैं सलाह दूंगा कि ऐसे समय में कीजिए जब वेबसाइट पे लोड थोड़ा कम हो, कम लोग साइट पे विजिट कर रहे हो, और आप रात में या अर्ली मॉर्निंग में ट्राई करें। जो भी करना हो, आपको फॉर्म भरना हो, रजिस्ट्रेशन करना हो, कुछ भी करना हो। साथ ही साथ आज एसएससी ने अपना एक वेबसाइट लॉन्च किया है, जिसके बारे में मैंने एक वीडियो बना दिया, बता दिया उसमें कि उस वेबसाइट का मतलब उस ऐप का क्या काम है। एक ऐप लॉन्च किया है एसएससी ने अपना नया, और उस ऐप के थ्रू जो है आप अपलोड कर सकते हैं अपना फ़ोटो, लाइव फ़ोटो जो है उस ऐप के थ्रू आप अपलोड कर सकते हैं। क्योंकि ऐसे अपलोड करने में कैंडिडेट को समस्या आ रही थी किस फॉर्मेट में करना है, कैसे करना है। तो एसएससी ने जो है एक ऐप अपना लॉन्च कर दिया दिया जो कि प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, माई एसएससी कह के। वहाँ पे जो है आपको जैसे ही अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड डालिएगा तो लॉगिन आपका हो जाएगा। लॉगिन होने के बाद वहाँ पे आपको जो है अपलोड मतलब इमेज को जो है अपलोड करने का वहाँ पे ऑप्शन रहेगा, अपना लाइव फोटो वहाँ से अपलोड कर सकते हैं। सारा डाटा आपका जो भी है, जैसे कि मेरा ये देखिए माई डैशबोर्ड मेरा ये है, मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, मेरा यहाँ पे लॉगिन है। तो जो भी यहाँ मेरा पर्सनल डिटेल्स में होगा वहाँ पे वो जो है उसमें शो करता है। मैं एक बार आपको ऐप भी दिखा देता हूँ। ये देखिए मेरा लॉगिन हो गया। यहाँ पे देखिए फेज ट्वेल्व की वैकेंसी के लिए जो है ऑप्शन है, उसके बाद फिर लाइव एग्जामिनेशंस सब कुछ यहाँ दिया हुआ है। और जो एप्लीकेशन है मैं दिखा देता हूँ एप्लीकेशन कैसा है, किस प्रकार का है।
देखिए एप्लीकेशन यही है, यहाँ मैंने लॉगिन किया हुआ है अपना आईडी जो है, मेरा आईडी यहाँ पे लॉगिन है। और यहाँ देखिए फेज ट्वेल्व की वैकेंसी के लिए दिया गया है प्रीव्यू डिटेल्स। उसके बाद यहाँ पे कैप्चर का ऑप्शन है, यहाँ से मैं जो कैप्चर करके अपना फ़ोटो अपलोड कर सकता हूँ, लाइव फ़ोटो। मैंने फॉर्म को नहीं भरा हुआ है अभी, तो यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है लाइव फ़ोटो के लिए। तो ये आप प्ले स्टोर पे जाके माई एसएससी सर्च कीजिएगा तो आपका आ जाएगा। बाकी पिछली वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया हुआ है ऐप का, आप लोग वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये अच्छी, अच्छी सुविधा है फ़ोटो अपलोड के लिए, लाइव फ़ोटो अपलोड करने में जिन कैंडिडेट्स को समस्या आ रही थी यहाँ से वो अपलोड कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा ऐप एसएससी ने लॉन्च किया है। तो आप लोगों को सलाह दूंगा कि आप लोग एक बार जाके उस ऐप को ज़रूर देखें, वहाँ आपका पर्सनल डिटेल्स सब कुछ शो करेगा, तो वहाँ से भी आपका समस्या का समाधान हो सकता है। हो सकता है वेबसाइट पे अगर आपका लॉगिन नहीं हो रहा है तो वहाँ जाके एक बार ट्राई कीजिए, हो सकता है वहाँ पे लॉगिन हो जाए तो आपकी समस्या का समाधान वहाँ से भी कुछ ना कुछ निकल सकता है। तो एक बार आप लोग ट्राई ज़रूर कीजिए। फिर भी कोई भी डाउट हो, कुछ भी समझ में नहीं आया हो तो आप लोग कमेंट में पूछ सकते हैं, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, आप लोग वहाँ भी मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। और मेरे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो और मेरी वीडियोस आपको अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक कर लें और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जय हिंद।